नमस्कार, मैं मनोज द्विवेदी अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हम लोग ऑनलाइन क्लास के माध्यम से कक्षा 11 गणित का टॉपिक है त्रिकोणमिति फलन, जिसमें एक्सरसाइज 3.3 के अभी तक हमने 19 प्रश्नों को हल कर लिया है। अब हम आज हम क्वेश्चन नंबर 20 से प्रश्नों को हल करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 20 हमें यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि, क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि sine x minus sine three x upon sine square x minus cos square x बराबर टू साइन एक्स हमें सिद्ध करना है। ठीक है, हम लोग जानते हैं कि किसी भी त्रिकोणमिति फलन को सत्यापित करने के लिए उस त्रिकोणमिति फलन का केवल एक पक्ष लेते हैं और वह पक्ष लेते हैं जो सरल होने के साथ साथ सार्थक होता है। तो इस त्रिकोणमिति फलन को सत्यापित करने के लिए हम इस त्रिकोणमिति फलन का एल एच एस ले लेंगे। एल एच एस दिया गया है साइन एक्स माइनस के साइन थ्री एक्स और बटे में दिया गया है sine square x minus cos square x. कल की क्लास में हम लोगों ने कॉस टू ए के कॉस टू ए के चार सूत्रों को पढ़ा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, कॉस टू ए का एक सूत्र हमने पढ़ा था कॉस और साइन के पदों में, जो होता है cos square A minus sine square A. तो ध्यान दीजिए, यहाँ लिखा है sine square x minus cos square x. अगर ये लिखा होता cos square x minus sine square x तो ये कॉस टू एक्स बन जाता। तो अगर हम इस व्यंजक का ऑर्डर चेंज कर दें, अगर हम इस व्यंजक का क्रम परिवर्तित कर दें तो ये कॉस टू एक्स का सूत्र बन जाएगा। और जब किसी व्यंजक का क्रम चेंज करते हैं तो उस व्यंजक का साइन भी चेंज होता है, चिन्ह भी चेंज हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, अंश और हर दोनों में चिन्ह का पदों को परिवर्तित कर देंगे, यानी दोनों का ऑर्डर चेंज कर देंगे। तो यहाँ जब अंश का ऑर्डर चेंज करेंगे तो बाहर माइनस आ जाएगा। जब किसी व्यंजक का ऑर्डर चेंज करते हैं तो उस व्यंजक बदल जाता है, तो चिन्ह ऑर्डर बदल दीजिए, तो जो माइनस का है वो प्लस का हो जाएगा और जो प्लस का है वो माइनस का हो जाएगा। ये हमने बड़ा कोण पहले आ गया, छोटा कोण बाद में आ गया। इसी प्रकार नीचे भी ऑर्डर चेंज करेंगे तो बाहर माइनस आ जाएगा और ये क्रम बदल जाएगा, cos square x minus sine square x. Minus का माइनस में भाग करेंगे प्लस हो जाएगा। यहाँ पर क्या होगा, दो अलग अलग कोणों की ज्या अंतर में दी गई तो ये बन जाएगा दो ज्याओं के अंतर का सूत्र। यानी इस थ्री एक्स को यदि सी मान लिया जाए, इस एक्स को यदि डी मान लिया जाए, तो ये sine C minus sine D का सूत्र बन जाएगा। और कल हमने बताया था कि sine C minus sine D का जो सूत्र होता है वो क्या होता है, two cos C plus D by two into sine C minus D by two. तो इसको खोल लीजिए, क्या हो जाएगा, टू कॉस सी, सी माने थ्री एक्स प्लस डी माने एक्स बटे दो इंटू साइन सी, सी का मान है थ्री एक्स और डी का मान है एक्स बाई टू। नीचे ध्यान दीजिए, cos square A minus sine square A, ये कॉस टू ए का सूत्र होता है, तो ये बन जाएगा कॉस टू एक्स। अब क्या होगा, तीन एक्स में एक एक्स जोड़ेंगे चार एक्स, चार एक्स में दो का भाग करेंगे टू एक्स, तीन में से एक घटाएँगे दो और दो का भाग करेंगे दो कैंसिल, साइन एक्स और बटे में क्या है cos two x, cos two x cos two x cut जाएगा तो बचेगा टू साइन एक्स। यही हमको सत्यापित करना था। तो इस प्रकार से इस त्रिकोणमितीय फलन को हम सत्यापित कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 22, क्योंकि 21 हमने कल पढ़ लिया था, मुझे लगा कि 20 आपको नहीं आएगा तो मैंने 20 दोबारा बता दिया। तो क्वेश्चन नंबर 22 की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 22 दिया गया है, कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि, सिद्ध कीजिए कि, सिद्ध कीजिए, प्रूव that, क्या सिद्ध करने के लिए कहा गया, cot x into cot two x, फिर आगे कह रहा है minus cot two x into cot three x, फिर आगे कह रहा है minus cot three x, cot three x into cot x बराबर वन सिद्ध करना है। ठीक है, देखिए इस त्रिकोणमिति फलन को सत्यापित करने के लिए जब इस प्रकार का सवाल हो, cot two x three x x tan three x tan two x tan x, जब इस प्रकार के त्रिकोणमिति फलन हमको दिए गए हों, जब इस प्रकार का प्रश्न हमें सत्यापित करना हो, तो ऐसे प्रश्नों को सत्यापित करने के लिए ना तो हम इसका बायां पक्ष लेते हैं और ना इसका दायां पक्ष लेते हैं, बल्कि अपनाते क्या है, इन पूरे त्रिकोणमिति फलन में यह देखेंगे कि सबसे बड़ा कोण कौन सा है। तो हमने देखा कि सबसे बड़ा कोण क्या है, थ्री एक्स। तो लिखेंगे चूँकि थ्री एक्स को हम लिख सकते हैं टू एक्स प्लस एक्स, थ्री एक्स को हम लिख सकते हैं टू एक्स प्लस एक्स। अब यदि पूरे प्रश्न में कॉट लाना है तो दोनों पक्षों में कॉट ले लेंगे, और यदि दोनों पक्षों में टेन लाना है तो दोनों पक्षों में टेन ले लेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, दोनों पक्षों में कॉट ले लेंगे। तो यहाँ पे कॉट थ्री एक्स हो गया, यहाँ भी ले लिया cot two x plus x हो गया। अब यहाँ ध्यान दीजिए, लिखा है कॉट थ्री एक्स जो का तो रख दिया। इस टू एक्स को यदि ए मान लिया जाए और इस एक्स को यदि बी मान लिया जाए तो ये कॉट ए प्लस बी का सूत्र बन जाएगा। और कॉट ए प्लस बी का सूत्र क्या होता, मैंने बताया था cot A into cot B minus one बटे cot B plus cot A, ये सूत्र होता है। कॉट ए प्लस बी का जो सूत्र होता है वो क्या होता है, cot A into cot B minus one बटे cot B plus cot A. खोल दीजिए, कॉट ए, ए का मान two x into cot B, B का मान एक्स माइनस वन बटे कॉट बी, बी का मान x plus cot A, A का मान टू एक्स। खोल दिया। अब इसका त्रियक गुणा करिए, कॉट थ्री एक्स का कॉट एक्स में गुणा, तो ये हो जाएगा cot three x into cot x. Cot three x का कॉट टू एक्स में गुणा, तो ये cot three x into cot two x हो जाएगा। कॉट थ्री एक्स का इन दोनों पदों में गुणा कर दिया, बराबर क्या लिखा आगे, cot two x into cot x minus one. अब हम लोग क्या करेंगे, बाएँ पक्ष में जितने भी पद दिए इसे दाएँ पक्ष में ले जाएँगे और दाएँ पक्ष से इस माइनस वन को बाएँ पक्ष में लाएँगे तो जो हमें सत्यापित करना था वह हमें प्रूफ प्राप्त हो जाएगा। तो ले जाइए, तो माइनस का वन बाएँ पक्ष में लाइए, इधर प्लस का हो गया। जब ये माइनस का वन बाएँ पक्ष में आया तो दाएँ पक्ष में बचा cot two x into cot x. ये दोनों पद दाएँ पक्ष में गए तो दोनों के चिन्ह बदल गए, cot three x into cot x minus cot three x into cot two x. देख लीजिए, यही प्रूव करना था। Cot x into cot two x, cot x into cot two x minus cot two x into cot three x, cot two x into cot three x minus cot three x into cot x बराबर वन। यही हमको सत्यापित करना था। तो इस प्रकार के जब भी प्रश्न दिए गए हों कि एक ही प्रश्न में लिखा हो cot three x, two x और एक्स, तो ऐसी स्थिति में ऐसे प्रश्नों को सत्यापित करने के लिए ना तो इसका बायां पक्ष लेंगे ना दायां पक्ष लेंगे, बल्कि इसमें सबसे बड़े कोण को हम तोड़ करके लिखेंगे तो यहाँ पर कॉट ए प्लस बी का सूत्र बन जाएगा और यहाँ आसानी से ये प्रश्न हल हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न दिया गया है, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर दिया गया है twenty four, question number twenty four यहाँ पर दिया गया है, ट्वेंटी थ्री आप लोग कर लेंगे। क्या दिया गया है? सिद्ध कीजिए कि, सिद्ध कीजिए कि कॉट, सिद्ध कीजिए कि कॉस फोर एक्स बराबर one minus eight sine square x into cos square x, ये सिद्ध करना है। तो इसे सिद्ध करने के लिए सबसे पहले हम इसका एल एच एस लेंगे। एल एच एस दिया गया cos four x, four x को हम लिख सकते हैं टू इंटू टू एक्स, इस टू एक्स को मान लेंगे ए, तो ये बन जाएगा कॉस टू ए का सूत्र, और कॉस टू ए का सूत्र कॉस के पदों में खोल दीजिए, क्या होता है टू कॉस स्क्वायर ए, ए का मान है टू एक्स माइनस वन, ये खोल दिया। अब ध्यान दीजिए, ये लिखा कॉस स्क्वायर टू एक्स, तो कॉस स्क्वायर टू एक्स को लिख सकते कॉस टू एक्स का होल स्क्वायर। अब कॉस टू एक्स का सूत्र पुनः खोल दीजिए, क्या होगा two cos square x minus one का होल स्क्वायर, आगे लिखा minus one. Cos two x का सूत्र खोल दिया two cos square x minus one. अब इसका होल स्क्वायर खोलिए, इसे मान लीजिए ए, इसे मान लीजिए बी, हमने क्या किया, इसे मान लिया ए, इसे मान लिया बी, तो ये बन गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर। और ए माइनस बी का जो होल स्क्वायर होता है वो क्या होता है, ए माइनस बी का जो होल स्क्वायर होता है वो क्या होगा, ए स्क्वायर, यानी दो का स्क्वायर चार, कॉस की घात चार एक्स, ए स्क्वायर हो गया minus b square a plus b square, one का स्क्वायर वन, माइनस के टू ए बी, तो ए का मान टू कॉस स्क्वायर एक्स, दो दूनी चार, कॉस स्क्वायर एक्स हो जाएगा। ठीक है, आगे क्या है, माइनस वन ये बाहर लिखा हुआ है। अच्छा, हमें प्रूफ क्या करना है, eight sine square x into cos square x, ये हमको प्रूफ करना है। तो इसे प्रूफ करने के लिए यहीं पर हम इसका परिवर्तन कर देते तो ये हमारा आसानी से प्रूफ हो जाता। चलिए कोई दिक्कत नहीं। अब ध्यान दीजिएगा क्या करेंगे, यहाँ पर ये लिखा है फोर कॉस की घात चार x plus one minus cos square x. हम लोगों को करना क्या होगा,